Hello friends, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि घड़ी में टाइम को कैसे देखा जाता है। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, आप लोग को सारा चीज़ समझ में आ जाएगा कि घड़ी में टाइम को कैसे देखा जाता है और AM PM क्या होता है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टाइम को देखने से पहले सबसे पहले आपको समझना होगा कि घड़ी के अंदर सुई कितना होता है, ठीक है। घड़ी के अंदर तीन सुई होते हैं। एक सुई जो होता है वो होता है घंटा का, एक सुई जो होता है वो मिनट का और एक सुई जो होता है वो होता है सेकेंड का, ठीक है। घंटा का सुई जो होता है वो सबसे छोटा होता है और जो मिनट का सुई है वह सबसे बड़ा होता है, ठीक है। और जो सेकेंड का सुई है वह इससे छोटा होता है। यह चीज़ को आपको याद रखना है, आप घड़ी में जा कर के देख सकते हैं, ठीक है। जब भी आप टाइम को देखते हैं तो आपको सेकेंड नहीं बताना है, ठीक है। जैसे आप कहीं पर टाइम पूछते होंगे तो कोई व्यक्ति इस तरह से बोलते हैं, ठीक है, छः बज कर के तीस मिनट, इस तरह से बोलते हैं, सेकेंड नहीं बोला जाता है, ठीक है। यह चीज़ आपको याद रखना है। सेकेंड को तो आपको देखना नहीं है, आपको देखना है घंटा और मिनट को बस, ठीक है। और आपको समझना है बस यही दो कांटा का रूल क्या होता है, यानी दो सुई होते हैं, इसका रूल्स क्या होता है। यह घंटा का सुई जो है यह अगर एक पर चल जाता है तो एक बज जाएगा। कितना बज जाएगा? एक। यानी यह जो छोटा सुई है यह जितना संख्या पर चल जाएगा उतना बज जाएगा। यानी यह सुई अगर चार पर आ गया तो चार बज जाएगा, यह सुई अगर नौ पर आ गया तो नौ बज जाएगा, ठीक है। यानी जो घंटा का सुई है जितना पर जाएगा उतना ही बज जाएगा। यह चीज़ को आपको याद रखना है। और देखिए मिनट का सुई का रूल्स क्या होता है। मिनट का सुई अगर एक पर जाता है तो आपको पाँच का पहाड़ा पढ़ना है। कितना का पहाड़ा? पाँच का पहाड़ा। जैसे देखिए यहाँ पर मान लीजिए कि मिनट का सुई आ गया तो आपको पाँच का पहाड़ा को एक बार पढ़ देना है, यानी पाँच मिनट हो जाएगा, ठीक है। यह है मिनट का सुई का नियम, ठीक है। अगर मान लीजिए कि मिनट का सुई जो है वह आठ पर आ गया तो कितना मिनट होगा? तो मिनट जो है पाँच का पहाड़ा हम लोग आठ बार पढ़ देंगे, यानी पाँच अट्ठे चालीस, तो चालीस मिनट हो जाएगा। चलिए हम लोग एक एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पर जो छोटा सुई है वह चार पर आ गया, कितना पर? चार पर। और जो बड़ा वाला सुई जो मिनट वाला है वह चला गया दस पर, तो टाइम कितना होगा? तो छोटा वाला सुई जितना पर जाएगा उतना बच जाएगा, यानी चार पर है तो कितना बच जाएगा? चार। और जो मिनट का सुई है, मिनट का सुई अगर दस पर है तो आपको पाँच का पहाड़ा को दस बार पढ़ना होगा, यानी पाँच दहा पचास, तो यह हो जाएगा चार बज कर के पचास मिनट, ठीक है। इस तरह से आप टाइम को देख सकते हैं। अब चलिए हम लोग समझते हैं कि AM क्या होता है और PM क्या होता है, ठीक है।
AM PM जो है वह केवल time को दर्शाता है कि वह time जो है वह सुबह का है या फिर शाम का, ठीक है। जैसे देखिए एक दिन में कितने घंटे होते हैं, एक दिन में जो होता है वो चौबीस घंटा होता है। कितने घंटा? चौबीस घंटा। चौबीस घंटा में मान लीजिए छः कितना बार बजता है, छः जो है वो दो बार बजेगा। कितने बार? दो बार बजेगा। एक बार जो है वो सुबह बजेगा और एक बार शाम को। कोई भी time आप ले लीजिए, वह time जो है एक बार सुबह बजता है और एक बार शाम को। तो हम लोग कैसे जानेंगे कि यह time जो है सुबह का है? अगर मान लीजिए आपके सर आपको बोलते हैं कि आपको छः बजे पढ़ने आना है, ठीक है, और वह टीचर जो है वह सुबह भी पढ़ाते हैं और शाम को भी पढ़ाते हैं। अगर वह आपसे बोल दिए कि आपको छः बजे पढ़ने आना है तो आप कौन से time में जाइएगा? आप सुबह जाइएगा कि शाम में? आप तो किसी भी time में जा सकते हैं। तो इसीलिए AM और PM का उपयोग किया जाता है, ठीक है। अब चलिए हम लोग समझते हैं कि कितना बजे से लेकर के कितना बजे तक AM रहेगा, ठीक है। देखिए रात जो होता है, रात बारह बजे से, कितना बजे से? बारह बजे से जो आगे time जाता है, यानी दिन में बारह बजे तक, यानी दिन में बारह बजे तक, ठीक है। तो हम लोग उस time AM का यूज करेंगे। किसका? AM का। और जो time बारह बजे दिन से, कितना से? बारह बजे दिन से लेकर के बारह बजे रात तक रहता है, कहाँ तक? तो बारह बजे रात तक, तो वह time में हम लोग PM का यूज करेंगे। किस चीज़ का? PM का यूज, ठीक है। अब आप लोग समझ गए होंगे। जैसे मान लीजिए किसी को हम लोग को सुबह का आठ बजे time को बताना है, तो हम लोग कहेंगे कि आठ बजे AM, ठीक है। PM नहीं कहेंगे, क्योंकि PM कब होगा? दिन में जब बारह से आगे हो जाएगा, यानी एक दो बजेगा दिन का, तो वह होगा PM। अब देखिए मान लीजिए कि कोई व्यक्ति आपके सामने इस तरह से लिख दिया छः बजे PM, तो आपको समझना है कि इसमें PM लग गया, यानी यह जो है शाम का time हो गया। तो इस तरह से आप आसानी से AM और PM को भी देख सकते हैं और घड़ी में time को भी देख सकते हैं। तो friends वीडियो अच्छी लगे तो वीडियोज़ को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन कर लीजिए आप प्रेस। चलिए friends मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।